अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi के खास कार्यक्रम जागो नागरिक जागो में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ अर्चना द्विवेदी। शादी एक पवित्र बंधन होता है जिसमें सिर्फ दो लोग एक नहीं होते बल्कि दो परिवार भी एक हो जाते हैं। शादी के दौरान कई लोग खूब सारा पैसा खर्च करते हैं और धूमधाम से शादी करते हैं। शादी में पैसा खर्च करना आपका अपना चुनाव है, लेकिन शादी के बाद आपको मैरिज सर्टिफिकेट जरूर बनवा लेना चाहिए। ये आगे चलकर किसी दिक्कत में फंसने पर काम में आता है। अगर कानूनी भाषा में समझें तो मैरिज सर्टिफिकेट एक तरह का कानूनी दस्तावेज है जो ये बताता है कि आप दोनों कानूनी तौर पर शादीशुदा हैं। भारत में दो लोगों की शादी के बाद हिंदू मैरिज एक्ट 1955 और स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन के तहत रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, जिसके बाद एक दस्तावेज दिया जाता है जिसे मैरिज सर्टिफिकेट कहा जाता है। ये एक तरह का कानूनी सबूत है कि दो व्यक्ति शादी के बंधन में बंधे हुए हैं। इसे साल 2006 में सुप्रीम कोर्ट ने अनिवार्य कर दिया था कि शादी करने के बाद दोनों को रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। सुप्रीम कोर्ट ने यह कानून महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए भी बनाया था। अब हमें ये तो पता चल गया कि शादी का रजिस्ट्रेशन कराना बहुत जरूरी है, लेकिन हम में से अधिकांश लोगों को पता ही नहीं होता कि ये कैसे होता है, जिसकी वजह से शादी के कई सालों बाद भी मैरिज का रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता है। मतलब हमारा अगला सवाल ये आता है कि मैरिज सर्टिफिकेट कैसे बनवाएं। तो आपकी ये मुश्किल आज हम दूर कर देते हैं। मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आपके पास दो रास्ते हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप खुद कोर्ट जाकर बनवाएं और दूसरा रास्ता ये है कि आप इसे ऑनलाइन एप्लीकेशन के द्वारा अप्लाई करें। सबसे पहले जानते हैं कि कोर्ट जाकर कैसे बनवा सकते हैं मैरिज सर्टिफिकेट। इसके लिए सबसे पहले आप अपने शहर के जिस एरिया में रहते हैं वहां के सब रजिस्ट्रार ऑफिस जाकर वहां से शादी के सर्टिफिकेट भरने वाला फॉर्म प्राप्त करें। फिर फॉर्म को बहुत सावधानी के साथ भरिए और पूछी गई बातों को सही सही जवाब देकर भर दीजिए। अगर शादी के बाद लड़की का सरनेम या नाम चेंज हो गया हो तो आप फॉर्म में नया वाला नाम या सरनेम भरें, ना कि पुराना वाला। आपको फॉर्म पर साइन करने के लिए तीन गवाहों के हस्ताक्षर की जरूरत होगी, जो कि आपके दोस्त और रिश्तेदार हो सकते हैं। गवाहों के साइन के साथ आपको गवाहों का विवरण भी भरना होगा, जैसे कि वो आपके कौन हैं, कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं और उनका फोन नंबर क्या है। फॉर्म में पति-पत्नी दोनों के हस्ताक्षर भी जरूरी होते हैं। इस फॉर्म के साथ आप अपनी शादी की फोटोग्राफ, इनविटेशन कार्ड, अपना और अपने पार्टनर का एज सर्टिफिकेट, रेजिडेंस प्रूफ और सब रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा कर दें। इसके बाद रजिस्ट्रार ऑफिस में आपकी सारी डिटेल्स चेक होंगी और सही पाए जाने पर उस पर साइन होगी और रजिस्ट्रार ऑफिस की मोहर लग जाएगी और इसका प्रिंट आउट निकलवाइएगा। ओरिजिनल रिकॉर्ड वर वधू को दे दिए जाएंगे और प्रिंट आउट को रजिस्ट्रार ऑफिस में रिकॉर्ड के लिए रख लिया जाएगा। एक बार मैरिज सर्टिफिकेट बन जाने पर आपकी सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी, क्योंकि आजकल पासपोर्ट या प्रॉपर्टी डील जैसी चीजें करते वक्त भी मैरिज सर्टिफिकेट मांगा जाता है। ये तो था तरीका कोर्ट जाके मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने का। अब जानते हैं इसका सबसे आसान तरीका, जिससे आप घर बैठे ही ऑनलाइन अपना मैरिज सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं।
marriage certificate कोर्ट और राज्य सरकार की वेबसाइट पर जाकर बनवा सकते हैं। दिल्ली, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और राज्यों में राज्य सरकार की वेबसाइट पर मैरिज सर्टिफिकेट का फॉर्म भर सकते हैं। सभी राज्यों में मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने का प्रोसेस लगभग एक जैसा ही है। ऑनलाइन मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आपको सबसे पहले आपके अपने स्टेट के अनुसार वेबसाइट पर जाना होगा और वहां पर आपको रजिस्टर करना होगा और अपना एक अकाउंट बनाना होगा। अगर आपका पहले से अकाउंट है तो फिर बनाने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ अकाउंट बनाने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। इसे आपको संभाल कर रखना है। इसके बाद आप अपनी स्क्रीन पर कुछ निर्देश आएंगे जिन्हें आपको ध्यान से पढ़ना है और फॉलो करना है। अब आपको अपना और अपने पार्टनर का नाम फॉर्म या डायलॉग बॉक्स में भरना है। इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज सर्टिफिकेट नाम से दिए गए ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपके सामने एक फॉर्म आएगा, आपको सही सही जानकारी उसमें देनी है और जरूरी दस्तावेज की प्रति को अपलोड करना है और उसे सबमिट करना है। मैरिज सर्टिफिकेट फॉर्म भरने के बाद आपको एक टेम्पररी नंबर मिलेगा और यही नंबर आपको एक्नॉलेजमेंट स्लिप पर भरना है। इसके बाद आपकी एप्लीकेशन को चेक किया जाएगा और फिर आपको अपॉइंटमेंट देकर बुलाया जाएगा। अपॉइंटमेंट के आधार पर आपकी एप्लीकेशन अप्रूव की जाएगी। अगर आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है तो उसके बाद आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आपको कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है, जैसे एप्लीकेशन फॉर्म, एड्रेस प्रूफ, दोनों के पहचान पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, पति और पत्नी के दो दो पासपोर्ट साइज फोटो, शादी का कार्ड, शादी की फोटो, सभी डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी। इसके अलावा मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने का एक तरीका और होता है जिसे कहते हैं तत्काल मैरिज सर्टिफिकेट। इसमें रजिस्ट्रेशन प्रोसेस एक दिन में हो जाता है। आपको इसके तहत मैरिज सर्टिफिकेट 24 घंटे के अंदर मिल जाता है। हालांकि तत्काल मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आपको दस हजार रुपए फीस भी खर्च करने होंगे। चलिए अब जानते हैं मैरिज सर्टिफिकेट के लाभ क्या-क्या हैं। अगर आप शादी के बाद पासपोर्ट या बैंक में खाता खुलवाने के लिए आवेदन करते हैं तो आपको विवाह प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे में पति-पत्नी दोनों के लिए मैरिज सर्टिफिकेट आवश्यक हो जाता है। भारत के बाहर कई देशों में पारंपरिक शादियों को नहीं माना जाता है। ऐसे में वहां मैरिज सर्टिफिकेट आवश्यक होता है। कई बार जीवन साथी के साथ नॉमिनी के रूप में नाम न होने पर जीवन बीमा या बैंक में जमा राशि का क्लेम करने के लिए भी इसका होना अनिवार्य होता है। इसके अलावा भविष्य में अगर आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया तो ऐसे में बात पुलिस, कोर्ट और तलाक तक पहुंच जाती है और अगर बात यहाँ तक पहुंचती है तो फिर आपके पास शादी हुई है इस बात को साबित करने के लिए मैरिज सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसलिए शादी के बाद हर भारतीय को मैरिज सर्टिफिकेट जरूर बनवा लेना चाहिए। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगली बार फिर से किसी नई जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।